पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमेन। आप सबों को जय यीशु। कल हम लोगों ने कौन मूर्ति पूजक है, कैथोलिक लोग जो मूर्तियाँ रखते हैं या जो माला पहनते हैं, इसमें कोई गलती है कि नहीं, इस पर हम लोगों ने मनन चिंतन किया। कलीसिया में अनुमति दिया है कि हम माला पहन सकते हैं, संतों का आदर सम्मान कर सकते हैं, संतों के मध्यस्थ हम मांग सकते हैं, संतों के मूर्ति का हम उपयोग कर सकते हैं उनका आदर सम्मान करने के लिए। ये कलीसिया हमें अनुमति देता है। लेकिन यहाँ पर यह भी देखने के लिए आता है, कई लोग अंधविश्वासी बन जा रहे हैं। इस मूर्ति के कारण कई लोग अपने विश्वास को खो बैठते हैं। संतों का आदर सम्मान करना है, इसका यह मतलब नहीं है केवल आपको संतों को पकड़ कर रखना है। कई लोग इस प्रकार का कई गलतियाँ करते हैं। कई लोगों के घर में मुझे ऐसा ईसा मसीह का और माता मरियम का या अन्य लोगों का जो फोटो मिला है, जो किसी फिल्म का एक पार्ट है। उदाहरण के लिए जो पैशन ऑफ क्राइस्ट अभी बहुत फेमस हुआ था, उसके अंदर ईसा मसीह के दुख भोग को आ, जो एक्चुअली जो हुआ उसके अनुसार दिखाने का उन्होंने प्रयत्न किया। इसलिए ऐसा कई शॉट लेकर के, कई फोटोस लेकर के कई लोग ईसा मसीह का आदर सम्मान करने के लिए अपने घरों में रखा है। वो फोटो रखा है, वो रो रहा है, वो खून बह रहा है, किसका है? वो व्यक्ति किसी फिल्म कलाकार व्यक्ति है। मैंने एक दिन ऐसे कई जगहों पर आ, फोटो रखा हुआ देखा और वहां का जो पुरोहित से मैंने एक सवाल किया। एक सच्चा घटना है। मेरे जो बेटे लोग जब छोटा था, जबलपुर में हम लोग जिस चर्च में था, उस चर्च में जो गुड फ्राइडे के दिन जो क्रूस रास्ता चलता है, उसके लिए मेरा बड़ा वाला बेटा यीशु का रोल में और छोटा वाला बेटा एक सिपाही के रोल में आ, उसमें नाटक किया था। गुड फ्राइडे के दिन कई जगहों पर ईसा मसीह के क्रूस रास्ता का नाटक चलता है, उसका फोटो वीडियो सब लेते हैं। तो मैंने उस पुरोहित से एक छोटा सा सवाल किया, मेरे पास मेरे बेटे का ये जो क्रूस रास्ता का कई फोटो है, बहुत अच्छा लगता है, क्या मैं उसको में से एक फोटो जो मेरा बेटा ने ईसा मसीह का जो रोल में वेशभूषा में जो एक्टिंग किया था, वो उनमें से एक फोटो को जो बड़ा सा बना करके हमारे घर के वेदी में उसको रखे, मोमबत्ती वगैरह जला दूं। तुरंत फादर ने बोला, नहीं नहीं नहीं, वो तो पाप है, वो तो बेटा है ना आपका। मैंने तुरंत एक सवाल किया, यदि मेरे बेटे का फोटो वेदी में रखना पाप है ईसा मसीह का ड्रेस में, क्यों ऐसे हीरोज का जो फिल्मों में एक्ट किया, जीसस फिल्म में हो किसी भी और फिल्म में, उस फिल्म में एक्ट किया हुआ जो हीरो है उनका फोटो हमारे कई चर्च के अंदर, कई जगहों पर, कई लोगों के घरों में मिल रहा है। लोग खरीदा है, कहीं ना कहीं दुकान में उसको भेजा है, हमारे दुकानों में उसको भेज रहा है, इसलिए लोग खरीद रहा है। उसके सामने लोग घर में ले जा करके बत्ती जलाता है, उसके सामने हाथ जोड़ता है। यदि आप बोल रहा है मेरे बेटे का फोटो रखना गलत है, तो इन हीरोओं का फोटो रखना कितना सही है। जैसे कल के क्लास में हम लोगों ने मनन चिंतन किया था, कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ 477 में ये लिखा हुआ है, और जो निसिया महासभा में भी इसको पारित किया था। यदि हम लोग मूर्ति रखता है, उस मूर्ति का पूजा नहीं करता, वो मूर्ति जिसका है उसका पूजा करता है। यदि किसी व्यक्ति ईसा मसीह का वेश डाल करके फोटो खिंचाया और उस फोटो को यदि हमें दे रहा है, तो हम क्या उसको उपयोग कर सकता है? बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसलिए आपके पास जितने भी फोटोस है, फ्रेम किया हुआ हो, लैमिनेटेड हो, घर में हो, चर्च में हो, कहीं भी रखा हुआ है, कृपया आप उन फोटोस में थोड़ा ध्यान दीजिए। यदि वह फोटो किसी भी फिल्मकार का फोटो है, उस फिल्म का जो क्रूसित रूप हो या दुखभोग का भाग हो या आशीष देने का भाग हो, कई ऐसा फोटोस मिलेगा। भारत देश के कई हीरोज का फोटो प्रचलित है या विदेशी कई हीरोज का फोटोस प्रचलित है। इन फोटोओं को हमें इसका मतलब हटाना चाहिए। हमें केवल उन फोटों को इस्तेमाल करना है। कहीं ईसा मसीह ने दर्शन दिया था, उस दर्शन के द्वारा जिनको दर्शन मिला उनके जो देखरेख में जो फोटोस बनाया उसका हमें इस्तेमाल करना चाहिए। किसी व्यक्ति का फोटो लेकर, किसी नाटक का, किसी फिल्म का भाग का फोटो इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आप इसलिए अपना सबसे पहला ये एक निर्णय कीजिए, हम जो फोटो इस्तेमाल कर रहा है वो फोटो किसका फोटो है, कहीं से कहां से आपको वो फोटो आया है। दूसरी बात, कई लोगों के लिए ये जो कलीसिया ने जो अनुमति दिया है संतों का आदर सम्मान करने का, ये सब का, वो पाप का कारण बन रहा है। मसीह में कम विश्वास है, संतों में ज्यादा विश्वास में जा रहा है। कई लोग आ, नोवेना में ज्यादा जाता है, माता मरियम का हो या संत अंतोनी का हो, पक्का चर्च भरा हुआ मिलेगा, लेकिन मिस्सा बलिदान में लोग नहीं है, वहां पर उस समय पर भीड़ नहीं, इतवार को भीड़ नहीं, इन नोवेने के लिए बहुत भीड़ है। इसका मतलब मसीह से बढ़ करके इन लोगों को मसीह द्वारा कृपा मिला, प्राप्त किया हुआ उन संतों को जिसे ईश्वर ने ये इस्तेमाल कर रहा है, उन पर ज्यादा विश्वास करना, इसे मूर्ति पूजा ही कहते हैं, अंधविश्वास कहते हैं। इससे हमें बचकर रहना है। एक बार मुझे याद है, आ, चालीसा के समय पर है, एक शुक्रवार के दिन जब चर्च में आ, जो क्रूस की रास्ता है, इसके बाद मिस्सा बलिदान है, ऐसा एक चर्च में मुझे थोड़ा सा पंद्रह मिनट या बीस मिनट क्लास लेने के लिए बुलाया। क्रूस रास्ते के किसी एक स्थान के विषय में थोड़ा मनन चिंतन कर दो, ये बोल करके पुरोहित ने बुलाया। तो मैंने फादर से पूछा, फादर क्या क्रूस रास्ते के पहले करना है या क्रूस रास्ते के बाद में करना है या मिस्सा बलिदान के बाद में कब करना है, इसका समय पूछा। तब फादर ने मुझे बोला, ये जो क्रूस रास्ते का जो सातवां स्थान खत्म होगा, इसके बाद आपको क्लास लेना है, क्योंकि लोग जो आते आते समय लगाता है और वो सातवां स्थान के बाद लोगों को बिठाता है और क्लास में ले लो। मैंने पूछा, ये बीच का अच्छा नहीं है, एक तो पहले ले लो, कम लोग हो कुछ भी हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं तो बाद में ले लो। फादर का कहना है क्रूस रास्ता खत्म नहीं हुआ, नब्बे परसेंट लोग निकल जाएगा, कुछ लोग, थोड़ी सी लोग रहता है मिस्सा बलिदान के लिए। आप ये बताइए, चालीसा काल में मिस्सा बलिदान में भाग लेना जरूरी है या क्रूस रास्ता में? क्रूस रास्ता एक भक्ति कार्य है, केवल एक भक्ति प्रकटन है। प्रभु का वो दुख भोग को मात्र याद करने के लिए वो भक्ति कार्य शुरू किया है, केवल उसके लिए कलीसिया ने उसको दिया है। लेकिन मिस्सा बलिदान में ईसा मसीह के पूरे जीवन, क्रूस, मृत्यु, सब कुछ, इसके बाद मसीह को अपने हृदय में रोटी दाखरस के रूप में स्वीकार कर रहा है। उस अनुग्रह नहीं चाहिए, केवल बाहर बाहर जो दिखावा प्रार्थना याद किया और चला गया। ये अंधविश्वास नहीं तो क्या है? अनेकों लोग इस प्रकार माता मरियम का नोवेना हो या भक्ति हो या संत, किसी संत का जो नोवेना प्रार्थना, इसमें बहुत दिल, दिलचस्पी दिखाते हैं। कई चर्च ऐसा है, किसी फेमस संतों के नाम से है, वहां पर उनका जो, जो प्रार्थना है, नोवेना वगैरह बहुत बड़ी चढ़कर करके जब चलता है, उसमें बहुत हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में भीड़ भाड़ जगह भी है। लेकिन उसी जगह पर जो मिस्सा बलिदान के लिए जो इतवार को जो आने वाले लोग बहुत ही कम। मतलब ये हो गया, लोग धीरे धीरे संतों के चरणों में जा रहा है, मसीह से अलग हो रहा है। तो कलीसिया ने इसके लिए संतों का आदर करने के लिए नहीं कहा है। हमें संतों का आदर सम्मान करना है। हर रोज मैं चार रोसरी करता हूं, क्रूस रास्ता एक करता हूं, करुणा रोसरी करता हूं, ये सब रोज करने वाला व्यक्ति मैं आपको बोल करके दे रहा हूं। उससे बढ़ करके मैं हर रोज मिस्सा बलिदान में जाता हूं। सबसे पहले मिस्सा बलिदान, इसके बाद ये सबको मसीह को ग्रहण करते हुए संतों का आदर सम्मान मां मरियम के साथ, मां मरियम के साथ रहकर मुझे मिस्सा बलिदान में अगर नहीं लेकर के गया, मैं पाप कर रहा हूं। किसी संत अंतोनी हो, संत यूदस हो, किसी भी चमत्कारी संतों के पास हम जा रहा है, लेकिन मुझे रोज की मिसा में भक्ति नहीं, मिसा बलिदान में योग्य रीति से भाग नहीं ले रहा है, मैं पाप कर रहा हूं। हमें इसलिए अपने अंतःकरण की थोड़ा जांच करना है। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें। कहीं हम लोग धीरे धीरे मूर्ति पूजक तो नहीं बन रहा है, संतों की भक्ति बढ़ रहा है, ईसा मसीह से अलग तो नहीं हो रहा है। क्या मैं रोज बाइबल पढ़ता हूं? यदि किसी भी संत का आदर सम्मान करने वाला, भक्त करने वाला, मैं नहीं बोल रूंगा वो गलत है, कीजिए, लेकिन उस संत का जीवन आपके जीवन आपने बनाया है कि नहीं बनाया? उन संतों के अंदर आपने जो गुण देखा, वो गुण आपको आपने अपनाया है कि नहीं? नहीं है तो आप मूर्ति पूजा कर रहा है। आप केवल चंगाई चाहिए, चमत्कार चाहिए, पैसा चाहिए, शादी चाहिए, बच्चा चाहिए, इसलिए अगर जा रहा है वो भी आपको मिलेगा, लेकिन आप उन लोगों में से बन जाएगा जो रोटी खा करके तृप्त हुआ, ईसा मसीह को क्रूस दो, क्रूस दो ये चिल्लाने वाले, उन लोगों के भीड़ में आप भी सम्मिलित हो जाएंगे। निर्णय कीजिए, पहला स्थान मेरे जीवन में यीशु को, मिस्सा बलिदान को और ईसा मसीह से जुड़े रहने के लिए संतों का हाथ पकड़ेंगे हम। प्रभु हमें सब कुछ देता है, संतों के द्वारा देगा। यदि हम संतों का हाथ पकड़ करके प्रभु की ओर चल रहा है, जरूर मिलेगा। निर्णय कीजिए। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।